Hello friends, कैसे हैं आप लोग। आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। चलिए आज हम शुरू करते हैं class twelfth का biology का second chapter sexual reproduction in flowering plants का topic out breeding of devices. अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें और बेल वाले बटन को प्रेस कर लें ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। चलिए तब देखते हैं out breeding devices क्या होता है। Mostly plants are self-pollination or premature reaching of pollen grains causes problem in development of new characters. To avoid some methods are that inhibit self-pollination and premature release of pollen grain called outbreeding devices. Mostly plants ऐसे होते हैं जो सेल्फ पॉलिनेशन कर लेते हैं या जो प्रीमेच्योर जो पॉलन ग्रेन होता है वो स्टिग्मा पर पहुंच जाता है और नए नए कैरेक्टर डेवलपमेंट होने लगते हैं। तो इससे हम बचने के लिए कुछ मेथड्स यूज करते हैं जिससे जो पॉलन ग्रेन है वो सेल्फ पॉलिनेशन न कर सके या जो पॉलन ग्रेन जो है वो प्रीमेच्योर यानी कि प्रीमेच्योर जो पॉलन ग्रेन वो स्टिग्मा पर न न पहुंच सके, इसके लिए हम out breeding devices use करते हैं। अब चलिए देखते हैं pollen pistil interaction क्या होता है। Pollen pistil interaction, each stigma recognize its corresponding pollen grain and allow their germination. If pollen grain of species reaches to the stigma of other species, in this case stigma inhibits the germination of different pollen grain. This process is known as pollen pistil interaction. हर एक स्टिग्मा जो corresponding pollen grain germinate करने के लिए अलाउ करते हैं। यदि कोई पॉलन ग्रेन है उसका स्पेसीज दूसरा है और वो स्टिग्मा पहुंच जाता है, अदर स्पेसीज के स्टिग्मा पर पहुंचता है, तो इस केस में जो होता है स्टिग्मा जो होता है वो डिफरेंट पॉलन ग्रेन जर्मिनेट करता है। इस प्रोसेस को हम pollen pistil interaction बोल pollen pistil interaction बोलते हैं। चलिए अब देखते हैं जर्मिनेशन ऑफ पॉलन ग्रेन क्या होता है। इससे पहले हम एक फिगर इसका देख लेते हैं, जो इसका फिगर क्या है, किस तरह इसका फिगर है, फिगर में ही कुछ समझ लेते हैं। और एक बात मैं और बता देना चाहता हूँ, इसको साथ में ही आप लिख आप लोग लिखते चलिएगा क्योंकि एक बहुत ही अच्छा नोट्स है ये, आप इसको नोट्स के तौर पे इसको यूज़ कर सकते हैं। अब चलिए देखते हैं फिगर क्या है। ये आप जो आपको ये ऊपर जो स्पोर के जैसे दिख रहा है सर्किल, वो सब पॉलन ग्रेन है और जो ये स्टिग्मा पर आया हुआ है और स्टिग्मा पर आके जो बहुत सारे पॉलन ग्रेन आए हैं लेकिन एक ही ये रिसीव किया है। और ये जो पॉलन ट्यूब है जो रेड वाला जो दिख रहा है ये पॉलन पॉलन ट्यूब इसको बोलते हैं। और ये यहाँ पर आकर ये ओवरी में आ गया है। ओवरी में इंटर किया, इसको हम ओवरी बोलते हैं। अब ये जो ऊपर वाला जो तीन दिख रहा है जो इसको हम एंटीपोडल बोलते हैं, जिसको यहाँ पे देखिए दिखाया गया है एंटीपोडल। और जो बीच में दो दिख रहे हैं इसको हम पोलर न्यूक्लियाई बोलते हैं। और ये ऊपर वाला जो ती, तीन जो ये दिख रहे हैं पॉइंट तीनों में से ऊपर वाला जो है उसको हम एग सेल बोलते हैं और जो नीचे वाला जो है इसको हम सिनर्जिड बोलते हैं। ये अब हम आगे देख लेते हैं। पोलन ग्रेन और stigma produces small tube called pollen tube. Pollen tube contains two male nucleus. Pollen tube enters in embryo sac by filiform apparatus. Pollen grain जब स्टिग्मा पर जाता है तो स्टिग्मा जो है वो स्मॉल ट्यूब प्रोड्यूस करता है, जिसको हम पॉलन ट्यूब बोलते हैं। उसमें स्मॉल ट्यूब जो प्रोड्यूस होता है उसको हम पॉलन ट्यूब बोलते हैं। और जो पॉलन ट्यूब होता है वो दो मेल न्यूक्लियाई को कंटेन करता है। और पॉलन ट्यूब में वो मेल न्यूक्ली पॉलन ट्यूब में एम्ब्रियो से इंटर करता है वो फिलीफॉर्म अपरेटस के द्वारा। इसी को हम जर्मिनेशन ऑफ पॉलन ग्रेन बोलते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है। It is the important method to improve the production of crops. In this method pollen grain of desired plants are used for pollination is involves following process. Artificial जो हाइब्रिडेशन होता है वो बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही इम्पोर्टेंट मेथड है। इसी के हेल्प से हम किसी भी क्रॉप को के प्रोडक्शन में हम इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। किसी भी प्लांट का जो पॉलन ग्रेन होता है, डिजायर्ड पॉलन पॉलन ग्रेन होता है, उसको हम पॉलिनेशन के लिए यूज़ करते हैं और इसमें बहुत से प्रोसेस इन्वॉल्व हैं। चलिए आगे हम देख लेते हैं कौन कौन से प्रोसेस होते हैं। पहला हो गया emasculation. Emasculation क्या होता है? It is the removal of anther from plants to prevent the self pollination. Emasculation में क्या होता है, जो एंथर होता है वो प्लांट से रिमूव कर दिया जाता है ताकि सेल्फ पॉलिनेशन न हो सके। इसको हम emasculation कहते हैं। जब हम किसी प्लांट से एंथर को रिमूव कर देते हैं उसको हम emasculation बोलते हैं। अब अगला पॉइंट देखते हैं क्या है। अगला है bagging. Stigma is cover to avoid unwanted germination of pollen grain. Method में क्या होता है, स्टिग्मा जो होता है स्टिग्मा को हम कवर कर देते हैं किसी भी किसी भी कपड़े से या किसी ऐसे चीज़ से हम लोग उसे ढक देते हैं ताकि कोई भी अनवांटेड जो अनवांटेड जो जर्म जो चीज़ें हैं, कोई भी अनवांटेड जो पॉलन ग्रेन है वो स्टिग्मा पर न पहुंच सके और इससे जर्मिनेशन न हो सके। इस मेथड से बहुत ही ये यूजफुल मेथड्स है। इसी के हेल्प से हम ये हम जब ये बच जाता है तो हम आर्टिफिशियल तरीके से हम इसको हम हाइब्रिडाइज कराते हैं और क्रॉप में क्रॉप में इम्प्रूवमेंट लाते हैं, इससे हम ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिएंट क्रॉप गेन कर सकें। अब देखते हैं, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं double fertilization क्या होता है। Double fertilization after entering in embryo sac two male gamete get free, one male gamete fuses with egg cell and other with polar nuclei. This process is known as double fertilization. Triple fusion polar nuclei produces endosperm and egg cell produces zygote. Embryo sac में जब दो मेल गैमेट इंटर करता है तो उसमें से एक मेल गैमेट जो एग सेल के साथ फ्यूज कर लेता है और जो दूसरा होता है वो पोलर न्यूक्लियाई के साथ फ्यूज करता है। इस प्रोसेस को हम double fertilization बोलते हैं। और जब ट्रिपल फ्यूजन होता है, ट्रिपल फ्यूजन जो पोलर न्यूक्लियाई जो होता है वो ट्रिपल फ्यूजन प्रोड्यूस करता है, उसको हम इंडोस ट्रिपल फ्यूजन करता है तो जब ट्रिपल फ्यूजन करता है तो endosperm प्रोड्यूस करता है और सेल एग सेल का प्रोड्यूस करता है। इसको हम एग सेल जो होता है वो जाइगोट का प्रोड्यूस करता है, इसको हम double fertilization बोलते हैं। अब देखते हैं endosperm क्या होता है। When one male gamete is fuses with polar nuclei, endosperm produces. The nucleus of endosperm divides by free nuclear division to form mass of cell. In coconut, free nuclear endosperm found in liquid form. Solid part is cellular endosperm called kernel. In some plants, embryo is completely consumed the endosperm, जैसे हो गया pea, groundnut, beans. In some plants, endosperm may be persist, जैसे हो गया कोकोनट, कैस्टर। जब एक मेल गैमेट पोलर न्यूक्लियाई के साथ फ्यूज करता है तो endosperm प्रोड्यूस होता है और उसका जो जो endosperm का जो न्यूक्लियस होता है वो इन जब endosperm का न्यूक्लियस जब फ्री न्यूक्लियर डिवीजन के द्वारा डिवाइड्स करता है तो मास ऑफ सेल का प्रोडक्शन करता है। और कोकोनट में देख लिया जाए तो जो न्यूक्लियस होता है, यानी कि जो न्यूक्लियस endosperm का न्यूक्लियस होता है उसके बीच में जो वो endosperm जो है वो लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। जो सॉलिड पार्ट जो होता है उसको हम सेलुलर endosperm बोलते हैं, इसको हम कर्नेल कहते हैं। और कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जो एम्ब्रियो को कम्प्लीटली कंज्यूम करते हैं, उसके बाद से endosperm का प्रोड्यूस प्रोडक्शन करते हैं, जैसे हो गया पी प्लांट हो गया, ग्राउंड नट हो गया और बीन्स हो गया। और कुछ ऐसे भी प्लांट्स होते हैं जो endosperm के परसिस्ट होते हैं, जैसे कोकोनट, कैस्टर। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना न भूलें। तब हम अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।